हाई नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका मेरे यूट्यूब चैनल आरजे सुपी सक्सेना पर और इस चैनल पर मैं आपको रेडियो से डूड़ी बाते बताती हूँ तो हमारे पस कई सारे सवाल आये हैं इसी शंक्रा में मैं आपको सवालों का जवाब देने वाली हूँ तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि तो मेरे पस एक सवाल आया हुआ है उस सवाल में पूछा है कि मैंने रेडियो जोकी का कौन सा कूर्स किया है तो सबसे पहले तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत इसलिए कर रही हूँ क्योंकि आप लोग बहुत प्यार से मुझे देखते हैं और समझते हैं और उसके बाद रिस्पॉंस आता है आपका तो आज इसी प्रश्ट का जवाब देने वाली हूँ कि मैंने आरजे का कौन सा कोर्स किया है तो इस सवाल का जवाब अगर आप देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखरी तक देखिए और सबसे पहले मेरे इस चानल को जल्दी से लाइक कर दीजे और लाइक करने के साथ सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आप नए हैं हमारे चानल पर तो दोस्तों यह सभी जानते हैं कि रेडियो यह आवाज एक ऐसा माध्यम है जिससे हर कोई जोनना चाहता है और मैं कई वीडियो में बता चुके हूँ कि मुझे यह रेडियो का शौक है मेरी नानी से मिला है मेरी नानी को रेडियो सुनने का बहुत शौक हुआ करता था और मेरी नानी जब सुनती थी तो मुझे भी ओविसली सुनाती थी तो देरी देरी ये शौक बढ़ता चला गया और कब मुझे रेडियो से जुनने का मौका मिला ये मुझे अपने आप ही नहीं बता चला लेकिन हाँ मैं बतागूं आपको कि मैं 12th कर चुकी थी graduation में थी और एक दिन radio सुन रही थी क्योंकि radio सुन नहीं कर अटना shock था कि सोते, जाकते, उठते, चलते, बैटते, खाना खाते इवन पढ़ाई करते भी रेडियो में सुना करती थी जैसे आजकल लोगों को mobile का चस्का लगा हुआ है वैसे ही उन तिनों जब mobile नहीं हुआ करते थी तो radio का चस्का लगा हुआ था क्योंकि radio एक ऐसा medium था जिसमें गाने आते थे और कानों के साथ सथ अच्छे प्रोग्राम्स आते थे और साथ ही आप उसे कहीं भी carry कर सकते थे और उसे अप slow करके भी सुन सकते थे लेकिन हाँ एक अच्छाई थी radio की वह आपको बिगारता नहीं था आपको एक अच्छी सीख देता था तो मेरे जो language है आज भाषा है वो कहीं किसी ना किसी हद तक इसलिए radio से मिलती जुलती है क्योंकि मैं radio ही सुना करती थी मेरा कोई और दोस्त या साथ ही नहीं था आजकल के दौर में जो बच्चे हैं वो mobile के थूँ पताने किस-किस से connect हो रहे हैं और किस-किस की भाषा सीख रहे हैं किस तरह की language सीख रहे हैं क्योंकि वो online होते हैं और लोगों से बाते करते हैं और वो उनके अंदर आने लगता है वही सेम चीद हमारे अंदर है मेरे अंदर थी और मैंने ऐसे रेडियो सुनना शुरू किया अब जब मैंने पहली बार रेडियो के लिए सुना कि audition होने वाले हैं मैंने औस audition को के बारे में सुना पढ़ा और अपने पापा से गा तो पापा ने मुझे form भरवाया उसका एक डीडी बनता था वो बनवाया और मैंने उसे पोस्ट कर दिया मेरे सास मेरी सिस्टर ने भी पोस्ट कर दिया हम दोनों ने कर दिया फिर हम दो साल तक भूली गए हमें याद ही नहीं था कि हमने रेडियो का कोई form फिल किया है याने audition के लिए फिर पापा का ट्रां सब्सवर होए शिफ्ट हो गए उस समय में एमे कर रही थी हिंदी लिट्रेचर से और हम यहां रहे देड़ दो साल उसके बाद फिर हम वापस लौटे और 2000 में हम वापस लौट चुके थे जबलपूर तो अचानक एक चिथी आती है और चिथी में हम दोनों बहनों के लिए और उसके बाद हम पापा के साथ जब भी ऑडिशन था एक हफते या दो फ़ते बाद चले गए और ऑडिशन की तयारी हमने नहीं की थी कुछ भी नहीं किया था में पता ही नहीं था कि अटीशन होता कैसे है क्योंकि हमें बताने वाला कोई नहीं था तो वहाँ पहुंचे देखा तो एक परचा दिया गया, तो एक पेपर था, उसमें कुछ चंप थे, हिंदी, इंग्लिश और उर्दु के, कुछ पापा से पूछे, कुछ खुद ने रेडियो सुनते थे, उस वज़े से पता किया, आखिरकार ओडिशन के लिए गए और ओडि में ही हम सिलेक्ट हो चुके थे, आकाश्मणी जबलपूर में, जो कटंगा में है, और बस वही से हमारा रेडियो का सफर शुरू हुआ, और उसके बाद हमने शोर शुरू कर दिये, तो फस्ट अप मेरे 10 अप्रेल 2000 को पहला शोर था मेरा, तो ये एक ऐसी कहानी है, जो बि बाते कर रहे थे, जिसमें हमारे दोस्ते आलमगीर खान, जिनका शोर में रेडियो पर युवानी के इंदर बहुत सुनती थी, मुझे बहुत पसंथी उनकी आवाज, तो जब आलमगीर खान के साथ मेरा पहला शोर लगा, तो मैं उन्हें बहुत एक्साइटेड हो करी बात कोर्स नहीं था, तो हमने कोई कोर्स नहीं किया, हमने सिर्फ अपना रेडियो का जो स्किल्द था, जो मैं सुनती थी, वो स्किल्द हमने अपनाई, उसको हमने सीखा था, और जो घर में बातशीत होती थी, वो देखा, वो जारन साफ थे, थोड़ा स्टाइल रेडियो से हो गई थी उसी के वजह से हम यह से लेक्ट हुए तब यह नहीं होता था बड़ आज की डेट में लोग आर्जेस के कोर्स कर रहे हैं ट्रेनिंग ले रहे हैं तो ट्रेनिंग अगर आप मुझसे लेना चाहते हैं वाइज ओवर की या फिर शब्दों की उचारन की तो आप मु चोटी से ट्यूशन भी आपको सिलेक्शन करा देती है तो अगर आप करना चाहिए तो जरूर मुझसे मुलाकात कीजिए मेरा नमबर मेरा इमेल आईडी मैं आपको देती हूं आप मेरे साथ जुड़िए बहुत ही मिनिमम फीस होगी इसकी जादा फीस नहीं होगी और आप जितना अच्छा मिरे साथ सीक सैंटे हैं जरूर सीखिए जितनी हेल्क मेरी हो सकती है आपकी करने की मैं उतना करने की कोरूँवगी तो तो यह थी अशाधी आप छोड़े रहिए धन्यवाद शुक्रिया और शिर करना मत बहुलेगा धन्यवाद